दुर्गापुर, जो जार्खंट के बोकारों में पढ़ता है, कहा जाता है कि इस गाउग में लोग खोली पर रंग नहीं खेलते, क्योंकि उनका मानना है कि ऐसा करने से गाउग में भयन कर महामारी और आपदा आ सकती है। कहा जाता है कि 9000 की आवादी वाले इस गाउंग में लोग अपने मर चुके राजा के आदेशों का अभी भी पालन करते हैं और इस डर से सहमें हुए रहते हैं कि उन्होंने राजा की आग्या नहीं मानी तो उनका भूत गाउंग में आकर तबाही मचा देगा। इस गाउंग में एक कहानी प्रचलित है। लोग कहते हैं कि 100 साल पहले दुर्गापूर नामक इस गाउंग में दुर्गा प्रसाद नाम के एक राजा का शासन था। उन्हें हुली का त्योहार बेहत पसंद था लेकिन एक रोच हुली के दिन ही राजा के बेटे की मौत हो उसके बाद से गाउंग में जब भी हुली का त्योहार मनाया जाता था, वहां या तो सूखा पर जाता था या महामारी फैल जाती है, जिसमें सेकरों लोग मारे जाते थे। महामारी से तंग आकर राजा ने समस्त प्रजा को होली का त्योहार ना मनाने का आदेश दे दिया लेकिन कुछ सालों के बाद इत्तिफाक से उस राजा की भी मौत होली के दिन ही हो गई उसके बाद से ही यहां होली का त्योहार ना मनाने की एक परंपरा बन दोई जो अब तक चली रही है उनका मानना है कि अगर राजा के आदेश की अभेलना की तो उनका गुत आकर गाउंग में तबाही मचा देगा